अब इनको पता चलेगा दो महिने के बाद, पता चलेगा, कहीं अताप पता नजर नहीं आएगा पीजेपी और डवल इंजन की सरकार तेजस्वी यादब बिरुजगारी के मुद्दे को लेकर सरकार को पूरी मजबूती के साथ घेरने का काम कर रहे हैं तेजस्वी यादब ने बिहार की जनता से यह अपील की है कि 9 सितंबर के रात 9 बजे 9 मिनट के लिए वो अपने घर के बत्ती को बुझाएं और दीप या लाल टेन जलाएं हलाकि आपको बता दे कि इस पर NDA के जो नेता हैं उनकी भी पतिक्रिया सामने आने लगी है और यह कारिक्रम होने से पहले ही NDA के नेताओं का कहना है कि यह पूरी तरह से फेल हो जाएगा क्योंकि तेजस्वी के जहासे में बिहार की जनता और बिहार के युवा नहीं आने इसलिए असर हो गया है दो मैना के बाद इसका रियंग में पता चलेगा उनको जिस जुग में यह लेकर के चले गए विहार को यह जो चीख और पुकार है गंदगी में नमबर वन है अपराध में नमबर वन है भरस्टाचार में नमबर वन है इस जुख से तेजस्वी जादब जी बिहार को निकाल करके ही दम लेंगे चाहे यह हमारे बिरोधी जितना शट पठाते रहे जश्वी जादब जी ने जो संकल्प लिया है कि हम सकारात्मक राजनिती करके बिहार की तकदीर और तस्वीर को बदलेंगे उसमें जो लोग भी बिहार के सामिल होंगे सब का स्वागत है और बिहार का नौजवान आज बता देगा जिसका भविस इस डवल इंजन की सरकार ने अनकार में कर दिया है वो दीपक जलाकर, लाल्टेन जलाकर, मुंबती जलाकर अपने भविस को बचाने का संकल्प लेगा तेजस्वी जादब जी के आवान के साथ बिहार का नौजवान बिहार के लोग खड़े हुँगे अब इनको पता चलेगा दो महिने के बाद दो महिने के बाद पता चलेगा कहीं अता पता नजर नहीं आएगा बीजेपी और डेवल इंजन की सरकार। अब हमारा नकल नकर रहे हैं वो पहले लालू परसाद जी जो लोगों के गरीबों के भविसको जो अंदकार में कर दिया इस एंडिये की सरकार ने उस अंदकार से प्रकास की और ले जाने के लिए जो लाल्टन हमारा प्रतीक है जिन है राष्टे जनता दल का यह हमारा पहुचा दे लेकिन हर घर में पहुचा करके उनका रोजगार नोजवान का कहा गया आज भी आप जा करके देख लिए गरीबों के जोपड़ी में ये कभी सीएपेल तो इन्हों ने कहा कि 2700 करोड रुपिया खर्च किये स्मार्ट सिटी के नाम पर ना गंदगी में पटना न लगा है और अपना चेहरा चमका है और दिया है चवी अपना चमकाने के लिए जब पटना राजधानी में पूलीस बर्दी में है उनको मार रही है अपराधी और माफिया तो ये कहां पहुचा है सबको पता चल गया कानून का राज क्या है पूलन फाइलन नहीं ताबूद इस डवल इंजन की सरकार में तेजस्वी जादव जी के द्वारा इस सरकार के ताबूद में अंतीम कील ठोका जाएगा बिहार में जारकंड दिल्ली के बाद अब बिहार की बारी है इसके बाद हिंदुस्तान पर चढ़ाई है आपने सुना मृतुंजय तिवारी ने एंडियो को घेरते हुए कहा है कि इन्होंने कुछ नहीं किया आज भी गरीबों के घर पे या जोपडियों के अंदर आज भी लालतेन ही जलते हैं लेकिन जिस तरह से नितीश कुमार बड़ी बड़ी बाते करते हैं तो बिहार में अगर इस तरह का कोई बिकास करते हैं तो जनता भी इन्हें जानती पहचानती लेकिन नितीश कुमार से जनता जो है वो पूरी तरह से परशान हो चुकी है साथ ही आपको पता दे कि मिर्तुन्जाती बारी ने इस चीज का अब जिक्र किया है कि जारखन दिल्ली के बाद अब बिहार की बारी ये दो महीने के अंदर ही इन्हें अच्छे से पता लग जाएगा और चुनाब के बाद ये कहीं भी मुद दिखाने लाइक भी नहीं बचेंगे ऐसा ही तमाम अपडेट्स आपको एचेस भिहार देते रहेगा अबरी के लिए फिला लिता ही नमस्कार